सनातन धर्म में एकादशी तिथि का विशेष महत्व है। एकादशी तिथि पर जगत के पालनहार भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करने का विधान है। साथ ही पापों को दूर करने के लिए व्रत भी किया जाता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार इन कार्यों को करने से जातक को सभी प्रकार के संकटों से छुटकारा मिल जाता है। साथ ही जीवन में खुशियों का आगमन होता है। मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को उत्पन्ना एकादशी नाम से जाना जाता है। तो चलिए जानते हैं एकादशी का शुभ मुहूर्त और पारण का विशेष समय कब है। पंचांग के अनुसार मार्गशीर्ष माह की कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि की शुरुआत 26 नवंबर को देर रात एक बजकर एक मिनट पर होगी। वहीं इस तिथि का समापन अगले दिन यानी 27 नवंबर को देर रात तीन बजकर सैतालीस मिनट पर होगा। ऐसे में 26 नवंबर को उत्पन्ना एकादशी का व्रत किया जाएगा। भक्तजनों, एकादशी व्रत का पारण अगले दिन यानी द्वादशी तिथि में किया जाता है। उत्पन्ना एकादशी का पारण का समय 27 नवंबर को दोपहर एक बजकर बारह मिनट से लेकर तीन बजकर अठारह मिनट के बीच में कर सकते हैं। व्रत का पारण करने के बाद श्रद्धा अनुसार गरीब लोगों में अन्न, धन और वस्त्र का दान भी करना चाहिए। मान्यता है कि दान करने से जातक को जीवन के सभी सुखों की प्राप्ति होती है। इस प्रकार से एकादशी का व्रत करके आप अपने जीवन बंधन से मुक्ति पा सकते हैं। अब जानते हैं कि उत्पन्ना एकादशी के व्रत में आप किस प्रकार से नियमों का पालन करें। एकादशी का व्रत करने वाले सभी भक्तों के लिए तीन दिन का व्रत जरूर से करना चाहिए। तीन दिन के व्रत के कुछ नियम होते हैं, जैसे कि द्वादशी तिथि को शाम के समय आपको चावल खाना वर्जित है। साथ ही साथ प्याज, लहसुन, तामसिक भोजन, मसूर की दाल, बैंगन इत्यादि खाना भी वर्जित है। आप यहाँ पर शुद्ध और शाकाहारी भोजन ग्रहण करें, ब्रह्मचर्य का पालन करें, भूमि शयन करें। इस प्रकार से दसवीं तिथि के शाम के समय ये नियम आपको पालन करने होंगे।
दूसरे दिन एकादशी के दिन आप सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान इत्यादि करने के बाद मंदिर की साफ सफाई करके श्री हरि की प्रतिमा एक चौकी पर लगाएं। वहाँ पर माता लक्ष्मी की भी आसन लगाएं। उसके बाद श्री हरि के भोग स्वरूप फल, फूल, मेवा इत्यादि, चंदन, रोली, हल्दी, चने की दाल इत्यादि का भोग लगाएं। हो सके तो तुलसी माँ के क्यारे में एक दीपक अवश्य लगाएं। तुलसी के दल श्री हरि को जरूर से भोग में चढ़ाएं। इससे श्री हरि प्रसन्न होकर भोग ग्रहण कर। पूजा इत्यादि करने के बाद श्री हरि की आरती करें, एक समय भोजन करें। द्वादशी के दिन पारण के समय पर आप पारण करें और द्वादशी तिथि को आप चावल जरूर से ग्रहण करें। इस प्रकार से एकादशी का व्रत करने वाले सभी भक्तों की मनोकामना शीघ्र अतिशीघ्र श्री हरि पूरी करते हैं। जानकारी अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में राधे राधे।